हद हो गई ब्रिस्ता भी तार तार हो गई भतीजे ने अपने ही चाचा की हत्या कर दी इस घटना के बाद चेतर में संसनी फैल गई यह घटना भोजपुर जिले के सापुर्थाना चेतर के छोटकी सहजौली में घटी हमले में मृतक के पुत्र वब पोता भी जख्मी हो गए पुलिस मौके पर पहुची और चानबीन में जुट गए पुलिस ने हत्या के आरोपी भतीजे को गिरफतार भी कर दिया बोजपुर जिले के सापुर्थाना चेतर के छोटकी सहजौली गाउं में सुक्रवार की रात एक पुजुल्ग की चाकु मार कर हत्या कर दी गई हमले में मृतक का पुत्र वब पोता भी घायल हो गया उनका इलाज अस्थानी अस्पताल में कराए गया मामला पुर्व से चले आ रहे है विवाद का बताया जा रहा है घटना को लेकर गाउं तथा आसपास के इलाके में संसनी फैल गई जानकारी के अनुसार मृतक छुटकी स्वजवली गाउं निवासी हिर्द्यानन यादो है गटना की सूचना मिलते हैं थाना ध्यक्ष दिप्नरायन सिंग मौके पर पहुंचकर सौग को अपने कज़े में ले लिया सौग को पोस्ट माटम के लिए आरासद स्पताल भेज दिया गया है पुलिस द्वारा हत्या के आरोपी मृतक के भदीजे रामवचन यादो को त्वरित कारवाई करते हुए गिरफ्ताल भी कर लिया गया मृतक के पुत्र जितेंदर यादो ने नामजद प्रात्मी की दर्ज कराई है